बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो pure restaurant style shinwari mutton karahi की Recipe लेके आया हूँ। अक्सर लोग कोरमा बना के उसको कढ़ाई बोल देते हैं और शिनवारी कढ़ाई तो टोटली डिफरेंट होती है सभी Recipe से, बहुत ही स्पेशल होती है। इंशाल्लाह इसको एक दफ़ा बना लेने के बाद हो ही नहीं सकता कि सब तारीफ़ों के पुल ना बांधते। Recipe बहुत स्पेशल है, एंड तक देखिएगा। हाफ के जी हमने mutton लिया है और इसमें यहीं पे हमने हाफ कप कुकिंग ऑयल का ऐड कर देना है, ठीक है। पानी जाएगा यहाँ पे इतना कि इसमें गल जाए। याद रखिएगा इस Recipe में ये है नहीं कि क्या ऐड करना है, ये ज़्यादा अहम है कि क्या नहीं ऐड करना, तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। दो बड़ी इलायची ऐड कर देंगे। वैसे ये शिनवारी रेस्टोरेंट्स वाले ऐड नहीं करते, लेकिन हम ऐड कर देंगे क्योंकि इससे गोश्त की स्मेल दूर हो जाती है। ढककर रख देंगे और इसको पकाएंगे तकरीबन तीस मिनट। तीस मिनट में mutton जो है वो अच्छे से गल जाता है। कुकर में लगाना है तो ये बारह मिनट के लिए काफ़ी होता है। अब यहाँ पे हमने साबुत टमाटर बीच में से कट करके ऊपर रख देने हैं, ठीक है। ऐसा क्यों करना है? ऐसा इसलिए करना है क्योंकि टमाटर का हमें दम वाला फ्लेवर चाहिए, ठीक है। हम इसका पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसमें कभी वो फ्लेवर नहीं आएगा जो ओरिजिनल ऑथेंटिक शिनवारी कढ़ाई के अंदर आता है, ठीक है। तो दम लगाएंगे लो फ्लेम के ऊपर, जिससे ये टमाटरों को दम लग जाएगा, अंदर एक बहुत ही स्पेशल फ्लेवर इसका जो है वो डिवेल्प होगा जो हमें चाहिए। छिलकों को हम कर देंगे रिमूव और टमाटर को कर लेंगे मिक्स। अगर ये अच्छे से यहाँ पे नरम हुए तो ही आपसे मिक्स होंगे, अदरवाइज़ अगर कच्चे रह गए तो मिक्स करना मुश्किल होता है। फिर भी कोई मसला नहीं, आप बाहर निकाल के थोड़ा सा मिक्स कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छे से नरम कर लिया था, अब हम इसको इसके अंदर मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं प्योर ऑथेंटिक जो Recipe है उसको फॉलो कर रहा हूँ जो रेस्टोरेंट्स के अंदर शिनवारी रेस्टोरेंट्स में बनती है। अब हम इसकी करेंगे अच्छी भली पकाई। याद रखिएगा इसके अंदर प्याज नहीं जाते, बिल्कुल भी नहीं जाती। इवन ओरिजिनल जो कढ़ाई की Recipe है उसमें भी प्याज नहीं जाते, लेकिन लोग ऐड कर देते हैं। और जो शिनवारी है इसमें तो तुक्की नहीं बनता, कभी नहीं जाएंगे प्याज। हरी मिर्चें तीन से चार कट लगा के अच्छे से, नमक एक जाएगा और सिर्फ एक और मसाला जो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, ठीक है। कोई ज़ीरा, कोई खुश धनिया पाउडर, कोई गरम मसाला, कुछ भी नहीं जाएगा इस कढ़ाई के अंदर, ठीक है। अब एक और बात, अगर कढ़ाई में पानी है तो वो कभी कढ़ाई नहीं है, वो ग्रेवी वाला सालन है। कढ़ाई के अंदर पानी ग्रेवी नहीं होती, जस्ट आपको इस तरह का क्रीमी मसाला मिलता है जिसकी बेस टमाटर होता है, ठीक है। अब जो आखिरी मसाला मैंने आपको बताया था वो जाएगा काली मिर्च हाफ टी स्पून के करीब, ठीक है। सिर्फ ये और कुछ भी नहीं करेंगे। हाँ, अदरक और धनिया हम ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे आपने देखना है कि इसकी कंडीशन सेम ये होनी चाहिए, पानी, मॉइस्चर, ग्रेवी बिल्कुल इसके अंदर नहीं जानी चाहिए, वरना इसका फ्लेवर जो एक क्रीमी टेक्सचर होता है वो निकलेगा ही नहीं, ठीक है। तो सेम एज it is आपने Recipe को फॉलो करना है। याद रखिएगा कोई मसाला नहीं, एक नमक और एक काली मिर्च और साथ में जो टमाटर है उसकी आपने मेन ग्रेवी बनानी है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नहीं और बढ़ते जो दूसरी मात्रा में खाने में प्यारे दोस्तों, शानदार mutton shinwari karahi तैयार है। दुआ में रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को इजाज़त दीजिए, अगली तक अल्लाह हाफिज़।